नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं किस तरीके से सपोर्ट पे और किस तरीके से resistance पे psychology काम करते हैं, जिसके कारण मार्केट resistance से नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट होता है और सपोर्ट से मार्केट ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट होता है। इस चीज़ में दोस्तों हम सीखेंगे किस तरीके से जो सेलर्स और बायर्स होते हैं उनकी psychology किस तरीके से काम करती है और वो psychology किस तरीके से बेस्ट होती है और हम हम किस तरीके से उस psychology का यूज करके ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो वीडियो को डीप तरीके से देखिए एंड समझने की कोशिश करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पर दो लाइन ड्रॉ कर रखी है और ये दोस्तों हमारा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ये एक स्ट्रॉन्ग दोस्तों resistance है। ये resistance दोस्तों हमारा 600 के लेवल पे है, 600 पॉइंट के लेवल पे, और ये हमारा सपोर्ट है वो 300 के पॉइंट पे। अब मार्केट यहाँ से चल रहा है और यहाँ से दोस्तों मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। इस तरीके से किसी भी बायर्स ने यहाँ पे एंट्री ली कॉल साइड में, या दोस्तों कॉल साइड में स्टॉक में दोस्तों बायर्स बायर्स ने बाइंग पोजीशन में यहाँ पे बनाई और मार्केट ऊपर की तरफ चलता हुआ नजर आया। और ऊपर जैसे ही दोस्तों resistance के पास में मार्केट पहुँचता है तो क्या psychology psychology क्रिएट करते हैं जो सेलर्स और बायर्स होते हैं मिलके, कि वहाँ पर psychology बनती है कि जो यहाँ पर जिस बंदे ने एंट्री ली होगी वो यहाँ से अपनी पोजीशन को कुछ प्रॉफिट बुकिंग करके यहाँ से अपना प्रॉफिट बुकिंग करके दोस्तों एग्जिट होना चाहता है। जैसे वो एग्जिट होता है तो कुछ कुछ जो सेलर्स होते हैं उनकी psychology ये होती है कि resistance से मार्केट हमेशा नीचे की तरफ गिरता है, तो दोस्तों वो यहाँ पर सेलर्स एंट्री लेते हैं और इस एंट्री लेने के कारण ही दोस्तों मार्केट में एक ऐसी कैंडल क्रिएट हो जाती है जहाँ से, जैसे कि आप सपोज करिए कि यहाँ पे बायर्स से बायर्स किसी पोजीशन से एग्जिट लेंगे तो बायर्स की जो क्वांटिटी होती है वो दोस्तों कम हो जाती है। बायर्स कैसे हो जाएंगे, कम। अब सेलर्स का दिमाग ये कहता है कि यहाँ से दोस्तों resistance है तो resistance से मार्केट नीचे गिरेगा तो यहाँ पे मैं शॉर्ट पोजीशन बनाऊंगा, शॉर्ट सेलिंग करूंगा। यहाँ पे दोस्तों जो पुट में ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं वो पुट में अपनी पोजीशन बनाने स्टार्ट स्टार्ट करते हैं। तो क्या होता है कि मार्केट यहाँ से टोटली सेलर्स के कंट्रोल में चला जाता है। तो यहाँ पर एक इनडिसीजन टाइप की कैंडल बनती है जिसमें दोस्तों आधे तो बायर्स होते हैं आधे सेलर्स होते हैं। अब उसके बाद दोस्तों दूसरी कैंडल फिर से कंप्लीट सेलर्स के फेवर में बनती है, यानी फिर से बियरिश कैंडल बनती है। तो आप यहाँ से समझ जाएंगे कि यहाँ यहाँ से मार्केट कंटिन्यू नीचे गिरेगा और आप जो सेलिंग पोजीशन बना रहे हैं, शॉर्ट सेलिंग पोजीशन बना रहे हैं, वो दोस्तों आपकी सपोर्ट तक दोस्तों कामयाब रहेगी, सपोर्ट तक आपको प्रॉफिट देके जाएगी। अब हम बात करते हैं कि हम सपोर्ट पर किस तरीके से psychology का यूज करते हैं, किस तरीके से psychology काम करते हैं यहाँ पे। अभी दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको इस ये तो मैं दोस्तों एक थ्योरी के माध्यम से समझा रहा हूँ, अभी आपको चार्ट के माध्यम से और इसी वीडियो को डीप तरीके से समझाऊंगा क्योंकि चार्ट पे सही तरीके से दोस्तों आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है तो यहाँ पर दोस्तों सेलर्स ने जो पोजीशन बनाई होगी वो क्या करेंगे, यहाँ पर आके ना सपोर्ट के पास में आकर अपनी पोजीशन को एग्जिट करना स्टार्ट हो जाएंगे। एग्जिट पोजीशन करेंगे।
और जो बायर्स होंगे वो क्या करेंगे कि बायर्स को लगेगा अब मार्केट सपोर्ट पे आ गया, अब सपोर्ट से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, ऐसा लगेगा उन लोगों को। तो जहाँ पर बायर्स कुछ रिटेलर ट्रेडर होते हैं वो एंट्री ले लेते हैं और जो दोस्तों यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग में जो पोजीशन बनाए बन, बनाए थे प्रॉफिट के लिए वो एग्जिट हो जाते हैं। उनके कारण क्या होता है, यहाँ पर एक हैमर टाइप की कैंडल बन जाती है इस तरीके से, जो कि एक बुलिश कैंडल होती है। तो वहाँ पे क्या होता है कि सेलर्स जो होते हैं, सेलर्स की एंट्री कम हो जाती है, बायर्स की एंट्री बढ़ जाती है। इस कारण दोस्तों सपोर्ट, सपोर्ट पे एक बुलिश कैंडल बनती है और मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्स होना स्टार्ट हो जाता है। इस तरीके से मार्केट ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन हमें एंट्री तब लेनी चाहिए जब दो दोस्तों हमारी सपोर्ट पे जिस तरीके से कोई कैंडल बनी हुई है इस तरीके से, तो उसकी अपर कैंडल बनी होनी चाहिए इस तरीके से, उसकी जो बॉडी है उससे ऊपर की तरफ एक दूसरी कैंडल बनती है, तब कंफर्मेशन कैंडल मानी जाती है वो। और तब अगर हम एंट्री लेते तो हमें सपोर्ट से दोस्तों प्रॉफिट कर सकते हैं। I hope आप, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब हम इसको लाइव चार्ट पे देखते हैं किस तरीके से सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे ये psychology काम करती है। दोस्तों अब हमने एक चार्ट लिया है और हम यहाँ पे समझते हैं किस तरीके से जो मैंने आपको पिछले सेशन में जो वीडियो समझाई थी किस तरीके से वो psychology काम करती है। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक सेल पोजीशन बनी हुई है और मार्केट नीचे की तरफ आया है। ये तो दोस्तों एक रजिस्ट ये एक सपोर्ट है जो कि ओ आई डाटा की मदद से निकाला गया है और ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो हम मार्केट को यहाँ से लेकर यहाँ तक ट्रैक करने की कोशिश करते हैं। जैसे मार्केट नियर बाई आता है, सपोर्ट के नियर बाई आता है यहाँ पे, तो psychology क्रिएट होती है कि यहाँ से जो सेलर्स ने एंट्री बनाई तो किसी कोई शॉर्ट सेलिंग यहाँ पे कर रहा है, कोई यहाँ पे कर रहा है, किसी ने यहाँ से पोजीशन बनाई होती है, किसी ने यहाँ से छोटा सा प्रॉफिट लेने के लिए पोजीशन बनाई होती है। तो वो क्या करते हैं कि इस जगह पे आते ही अपनी जो सेल पोजीशन होती है उसको एग्जिट कर लेते हैं, क्योंकि उनको जितना प्रॉफिट होना होता है उतना होके यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये अब मार्केट सपोर्ट पे आ गया और सपोर्ट से मार्केट अब रिवर्सल हो जाएगा और जैसे ही रिवर्सल होगा तो हमारा लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। तो वो इससे पहले दोस्तों पोजीशन निकालना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे पोजीशन ही वो दोस्तों वो एग्जिट करते हैं यहाँ से, तो यहाँ से पोजीशन एग्जिट होने के कारण यहाँ इस तरीके की एक बुलिश कैंडल बनती है। वो क्यों बनती है, उसका पीछे एक रीजन होता है क्योंकि सेलर्स भी एग्जिट हो जाते हैं और यहाँ पर नए जो बायर्स होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं। यानी कि सेलर्स जो होते हैं उनकी दोस्तों जो क्वांटिटी होती है कैंडल में से कम हो जाती है, बायर्स की क्वांटिटी बढ़ जाती है। वैसे दोस्तों एक बियरिश कैंडल बनती है। उसके बाद अगर आपको फिर से दूसरी कैंडल बियरिश नज़र आती है तब तो दोस्तों वो आपका कंफर्मेशन कैंडल मानी जाएगी और तब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। और उसमें भी दोस्तों एक पॉइंट होता है ट्रेडिंग में एंट्री लेने का, एक होता है दोस्तों रिटेस्ट पॉइंट। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों हम एक ये बुलिश कैंडल बनी। अगर आप इस पॉइंट पे दोस्तों थोड़ा सब्र कर लेते हो, थोड़ा पेशेंस दिखा लेते हो, तो वो दोस्तों मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो जो दोस्तों एक आपका जो सेकंड ओ आई की डेटा की मदद से निकाला हुआ सपोर्ट होता है ना, वहाँ पे जाके मार्केट फिर से दोस्तों रिवर्स होता है, क्योंकि ये दोस्तों जो ओ आई डाटा से जो resistance क्रिएट होता है, ये स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाले लोग इसको क्रिएट करते हैं, क्योंकि यहाँ से रीटेस्ट पैदा कर सके। यहाँ पे फिर से रीटेस्ट आता है और फिर से दोस्तों इस जगह पे आके रीटेस्ट आएगा दूसरे वाले सपोर्ट पे और फिर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। तो बेस्ट एंट्री यहाँ पे होती है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आएगी। रीटेस्ट में मैं आपको एक फुल वीडियो बना के भी दूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और कमेंट में ज़रूर बताना अगर आपको रीटेस्ट पे वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। आपको ये चीज़ समझ में आ गई, यहाँ से सेलर्स की एंट्री की क्वांटिटी कम होती है, बायर्स की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, उसके कारण दोस्तों यहाँ पे बियरिश कैंडल बनती है, क्योंकि ये सपोर्ट पे इस तरीके की psychology क्रिएट होती है। अब मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो ये दोस्तों हमारा resistance लेवल है। जैसे ही हम resistance पे आते हैं फिर क्या होता है कि जो जिन लोगों ने यहाँ पे अपने पोजीशन बनाई होती है तो वो लोग यहाँ पे जाके अपनी पोजीशन को एग्जिट करना स्टार्ट हो जाते हैं। कुछ भी प्रॉफिट हो जाता है उनका, आ, कभी बड़े लोग हैं तो बड़ी क्वांटिटी कर रहे हैं तो उनका बीस पच्चीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया, छोटे लोगों का पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया। वो अपना प्रॉफिट लेके बायर्स यहाँ से प्रॉफिट लेके एग्जिट होना चाहते हैं, एग्जिट हो जाते हैं यहाँ से। और सेलर्स जो होते हैं वो दोस्तों यहाँ से एंट्री लेते हैं। अब इस जगह पर रिटेलर ट्रेडर एंट्री लेते हैं, इस जगह पे स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाले एंट्री लेते हैं, क्योंकि मार्केट नीचे की तरफ आएगा फिर से दोस्तों रिटेस्ट पे आता है और रिटेस्ट पे आके जो रिटेलर ट्रेडर होते हैं उनका एस एल हंट करने के लिए आता है यहाँ पे। जैसे रिटेलर ट्रेडर का एस एल दोस्तों यहाँ पे हंट हो जाता है और स्मार्ट मनी मनी कॉन्सेप्ट वाले यहाँ पे यानी कि ऑपरेटर जो होते हैं वो यहाँ पे एंट्री लेते हैं, मार्केट धड़ल्ले से नीचे की तरफ गिरता हुआ नजर आता है। स्मार्ट मनी वाले जो भी होते हैं दोस्तों वो बड़े पैसे से भी एंट्री लेते हैं। हम लोग रिटेलर होते हैं, रिटेलर क्या करेंगे एक लॉट में दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर लेते हैं। लेकिन जो स्मार्ट मनी वाले होते हैं वो क्या करते हैं कि एक लॉट में दोस्तों लाख दो लाख तक दोस्तों वो वो लोग यहाँ पर अपना पैसा निवेश करते हैं। इससे भी ज़्यादा दोस्तों हम कह नहीं सकते कि जो स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाले वो कितना पैसा लगाते हैं, उसके कारण मार्केट धड़ल्ले से नीचे गिर जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी किस तरीके से सपोर्ट पे resistance पे psychology काम करती है। क्योंकि अगर हम किसी भी कैंडल के पीछे किसी भी strategy के पीछे की psychology को जान जाते हैं ना, तो ट्रेडिंग करना और ट्रेडिंग में क्या चल रहा है इस समय वो समझ जाते हैं, चार्ट क्या कह रहा है वो समझ जाते हैं। अगर दोस्तों आप डेली हंड्रेड चार्ट को दोस्तों रीड करोगे ना, हंड्रेड अगर आपसे चार्ट रीड नहीं हो रही तो ट्वेंटी चार्ट रीड कर सकते हो, और ट्वेंटी चार्ट अगर डेली रीड करोगे तो वहाँ से आपको आइडिया पता चल जाएगा किस तरीके से मार्केट में ये चार्ट काम करता है, चार्ट में कौन किस तरीके से यहाँ पे रिएक्ट करता है वो भी आपको पता चल जाएगा। सेलर्स कैसे रिएक्ट करते हैं, बायर्स किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, रिटेलर ट्रेडर क्या गलती करता है और स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाले क्या दोस्तों यहाँ पर स्ट्रेटजी लेके चलते हैं। वो उस चीज़ों को सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, एक प्यारी सी कमेंट छोड़ दीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।